नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल amazingeducationnews में। दोस्तों, अनुदेशक मानदेय 17000 जिसका कोर्ट केस का फैसला आ चुका था, वो अनुदेशकों के लिए बड़ा ही मुश्किल चीज बन चुकी है, क्योंकि आप सभी को पता है कि अनुदेशक मानदेय 17000 कोर्ट केस जो है काफी लंबे समय तक चला था और अब इसका फैसला आने के बाद जब अनुदेशक मानदेय 17000 कोर्ट केस की जो फैसला है उसको लागू करने का समय है, तो बहुत सारी जगह पे अजीब अजीब तरीके की चीजों को देखने मिल रहा है। मैं इस संबंध में आज आप सभी को अवगत भी कराऊंगा और सावधान भी कराऊंगा कि ऐसे लोगों से आप खास तौर पर बचकर रहें, दूर रहें, जो आपसे 17,000 के नाम पे चंदा वसूली कर रहे हैं। यही बात हिमांशु वर्मा जी ने साफ तौर पर इस बार चुनौती देते हुए और उन्हें एक सावधान रहने के लिए कहा है कि इस तरीके के जो भी लोग हैं जो चंदा वसूली का काम करके आम अनुदेशकों को परेशान कर रहे हैं, आम अनुदेशकों का शोषण कर रहे हैं, वो सभी खबरदार रहें, क्योंकि इस बार अगर उन्होंने फिर से ऐसा कोई काम किया तो उनके खिलाफ कुछ ना कुछ बड़ी कार्रवाई भी अवश्य करी जाएगी या फिर उनकी एक बड़ी शिकायत भी की जाएगी, क्योंकि इस तरीके से अनुदेशक जो कि मात्र 9,000 रुपए में अपना जीवन यापन कर रहे हैं, उनको परिवार चलाना भी मुश्किल पड़ रहा है और आप उन्हीं अनुदेशकों को गुमराह करके इस तरीके की बातें करके उनसे 17,000 के नाम पे चंदा वसूली कर रहे हैं। उनको वैसे भी पैसों की जरूरत है और ऐसे में आप आम अनुदेशक को ही उल्लू बनाकर उनका बेवकूफ काटकर 17,000 के नाम पे अपनी जेबों को भरने में लगे हुए हैं। देखिए, आपकी स्क्रीन पे एक पूरी पोस्ट है, वो पोस्ट काफी लंबी है और आप सभी भी इस पोस्ट से अभी तक वाकिफ हो चुके होंगे, लेकिन मैं फिर भी इसकी चंद लाइनें आपको पढ़ के बता देता हूं कि किस तरीके से हिमांशु वर्मा जी के द्वारा साफ तौर पर चेतावनी दी गई है। मैं आपको पढ़ता हूं, देखिए। समस्त साथियों को नमस्कार। साथियों, कई जनपदों से सूचना मिली है कि कुछ लोग अपने ब्लॉक में बैठक कर 17,000 के लिए सरकार के खिलाफ अनुदेशकों को गुमराह कर रहे हैं और चंदे की व्यवस्था में लग गए हैं कि सरकार के खिलाफ कोर्ट जाना होगा, ये कहकर चंदा मांगा जा रहा है। तो ऐसे अनुदेशक साथियों से कहना चाहता हूं कि इस बार किसी ने भी आम अनुदेशकों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया तो ठीक नहीं होगा। बहुत हो चुका तमाशा, अब तमाशा नहीं बनने दूंगा। जब तक कुछ अच्छा, जब कुछ अच्छा होने का समय आता है तो इस तरीके के चंदा चोर तुरंत लाखों रुपए वार न्यार करके करने के लिए अनुदेशकों को गुमराह करना शुरू कर देते हैं, भोले भाले अनुदेशकों को ठगना शुरू कर देते हैं। लेकिन अब बर्दाश्त से बाहर हो गया है। अब किसी ने किसी के भविष्य के साथ इन चंदा चोरों को खेलने नहीं दूंगा। सरकार जब सुप्रीम कोर्ट नहीं जा रही है, इसके बाद भी इन चोरों के चुल्ल नहीं मान रही है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। इस बार कोई भी चंदा चोर चंदे की पोस्ट डालकर देखे, किसी भी ब्लॉक या किसी भी जिले से खबर आ गई तो चंदा मांगा जा रहा है, तो ऐसे लोग कान खोलकर सुन लें कि वो किसी भी लायक नहीं बचेंगे। इसके बाद हिमांशु जी ने साफ तौर पर यह कहा है कि अगर आप इस तरीके का काम फिर भी करते हैं तो उनके खिलाफ वो आगे की कार्रवाई या शिकायत भी कर देंगे। तो इस बार जितने भी चंदा चोर हैं वो ध्यान रखें, खास तौर पर ध्यान रखें कि भोले भाले अनुदेशकों को आप गुमराह करके अपनी जेबों को भरने में लगे हुए हैं। आप उन्हीं के बीच में से एक साथी हैं जो आपको, आपके अनुदेशक भाई बहनों ने ही आपको चुन के इस काम के लिए रखा है, लेकिन आप फिर भी इस तरीके के काम करते हैं। तो इस बार हिमांशु वर्मा जी ने बिल्कुल साफ तौर पर उनको चेतावनी दी है और आप होशियार भी रहें। और हम, मैं आम अनुदेशक से भी ये गुजारिश करता हूं कि आप लोग पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं और एक बच्चों के भविष्य को बनाने का काम करते हैं, और अगर ऐसे में कोई जना आपका ही बेवकूफ काट देगा तो ये बहुत ही गलत बात है। आप लोगों को खुद भी सावधान रहना चाहिए, एकजुट रहना चाहिए और इस तरीके के लोग जो आपको किसी भी नाम पर चंदा वसूली का काम करते हैं, खासकर सत्रह हजार मानदेय के नाम पर, तो आप ये समझ लीजिए सरकार आगे की कोई कार्रवाई करने के मूड से नहीं है, सरकार सुप्रीम कोर्ट जाने के मूड से नहीं है। आपको आपका सत्रह हजार मानदेय जो फैसला है उसका पैसा भी जल्द मिलेगा। इसलिए आप इस तरीके की अगर कोई भी बात को सुनते हैं कि चंदा वसूली की जा रही है तो आप इन सब चीजों से दूर रहें और ऐसे लोगों को से दूर रहें और बाकी अनुदेशकों को भी जागृत करते हुए उनको भी उनसे दूर रहने के लिए कहें। फिलहाल मैं सभी अपने अनुदेशक भाई बहन से यही कहना चाहूंगा कि आप लोग भी सतर्क रहें और अपनी बुद्धिमत्ता का प्रदर्शन भी करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो और आप मेरी बात से सहमत है तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें ताकि सभी अनुदेशकों तक ये बात जो है पहुंच सके। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन जरूर दबा लें। धन्यवाद।